पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा समय आ गया है गौरी पुत्र, मेरे प्रस्थान का अब दो लंकेश ने एक ही उचाल में लंका पोचने का निर्ने ले लिया है तो फिर मैं कैसे रोकू इन्हें? रुकी लंकेश ने गउरी पुत्र, ये क्या क्या आपने? मुझे इस प्रकार रोक क्यो दिया आपने? आप ऐसे कैसे जा सकते हैं? अभी प्रभू महादेव के समस्तो 19 अवतारों की कथा कहा संपूर्ण हुई है? प्रभू शिवशंकर शंभू के जितने अवतारों के कथा मुझे ग्याद थी, मैं आपको सुना चुका हूँ क्यूंकि शेश तीन अवतार तो भविश्य में अवतरित होंगे उचित है, किन्तु आपने तो मुझे अभी तक प्रभू महादेव के 19 अवतारों में से उनके 15 अवतारों की ही कथा सुनाई है और उनके तीन अवतार तो भविश्य में होंगे अर्थात अभी भी प्रभू के एक अवतार की कथा तो शेश है प्रभू के चार उग्र अप्तार प्रभू वीरभद्र प्रभू भैरव प्रभू व्रिशप और प्रभू शरव फिर दिर्दा को सीख देने वाले उनके चार अप्तार प्रभू पिपलाद प्रभू रिश्य दुर्वासा प्रभू अब्दूत और प्रभू यक्ष ये हुए उनके आठ अप्तार फिर प्रभू के दो भगत अप्तार थे प्रभू नंदी और प्रभू ग्रहपती और भक्तों के उद्धार के लिए प्रभू सुरेश्वर और प्रभू कृष्ण दर्शन के अप्दार के साथ उनके तीन सौम्य अप्दार थे प्रभू ग्रम्हचारी सुनट नर्त और भेक्षुवारी तो इनकी पूर्ण गरणा हुई 15 अफ्तारों की तो प्रभू के सूलवा अफ्तार थे हाँ प्रभू यथीनात उनकी कथा अवशेश है लंकेश प्रभू की यथीनात अफ्तार की कथा के उप्रान तो आपको प्रस्थान करना है तो आप जल्ग रहन करते रहिए और पूर्ण निश्चिंतिता से उचित समय लेकर विस्तार से मुझे उनकी भी कथा सुना दीजिए गौरी पुत्र मैं आपको उनकी कथा अवश्य सुनाँगा किन्तु मेरे पास अधिक समय नहीं है मुझे सुर्यास्त के पूर्ण लंका अवश्य पहुशना है शिगर जल दीजिए प्रभू के अगले अफ्तार प्रभू यथीनाथ का संबंध आतित्य धर्म के महत्व को समझाने के लिए था लंकेश और जल ग्रहन कीजिए ना करते जाएए एक बन में एक भील और भिलिनी वास करते थे वहाँ विचरण करने वाले योगियों से उन्होंने प्रभूशिव शंकर शंब्भू की महिमा का श्रवन किया और धीरे धीरे वो उनके भक्त बन गये और फिर उन्होंने एक शीला खंड को शिवलिंग की माननेता देकर पूजा आरंभ कर दी भागिवान देखो मुझे क्या मिला है आज उनमे देखो मुझे वन में क्या मिला इन्हें में अपने साथ लियाया हाँ ये तो वोई बाबाजी के प्रतिक के समान है जिसका गुणगान हमारे अतिथी गण करते थे उचित कहा तुमने हमें भी बाबाजी की पूरी श्रद्धा के साथ पूजा करनी चाहिए और अपार पुन्य प्राप्त करना चाहिए बाबाजी यदि प्रसन हो गए न तो वो हमें दर्शन देकर कदाचित हमारा भी उधार कर देंगे ये तो उचित कहा आपने हमें ऐसा ही करना चाहिए कहां स्थापित करूँ इन कहां स्थापित करूँ हां कदाचित बाबाजी को स्थापित करने के लिए यही स्थान उचित रहेगा अब हम भी बाबाजी की पूजा कर सकेंगे मैं स्थान को सोच कर देती हूँ और मैं बाबाजी की पूजा के लिए जल ले आता हूँ हाँ बुचित अब मैं पूश्प लिए आती हूँ स्वामी आपको स्मरंड है पूजा की क्या विधी बताई थी हमारे आतीत्योंने पहले पुश्परपन किये जाते हैं ये जल मेरे विचार से तो सर्वप्रथम जल ही अरपन किया जाता है नई, नई, आपसे कोई भूल हो रही है सरपर्थम पूश परपन किये जाते हैं नहीं प्रिये मुझे भली भाती स्मरण है सरवपर्थम जल ही अरपन किया जाता है देखे भूल हम दोनों से ही हो रही है वास्तव में सरपर्थम हमको बाबाजी के प्रतीक को स्वच करना चाहिए है की नहीं? हाँ, उज़े दिस्मरण कराया तुमने स्वच्छता तो अतियावश्चक है लो स्वामी, ऐसे नहीं वहामें देजी बाबाजी की जय बाबाजी की जय अरे रुक, रुक, रुक क्या हुआ स्वामी? मुझसे कोई तुरुटी हुई क्या? कदाचित पुष्प नहीं कुछ और समर्पित किया जाता है बाबाजी को तो फिर? तुम्हें भीना कुछ भी इसमरण नहीं रहता है पुष्प नहीं बाबाजी को पत्र समर्पित किये जाते हैं तुम रुको, मैं बाबाजी के लिए पत्र लेकर आताओ बाबाजी शमा करना मुझसे भूल हो गई हमने सरपgiliदम आपको पुष्परपित कर दिये शमा करना बाबाजी, शमा बाबाजी ये देखो प्रिये मैं बाबा जी की पुजा है तू अनेक पत्र लेखा हूँ ये उचित की आपने बाबा जी की जै हो बाबा जी में प्रति दिन इसे प्रकार आपकी पुजा प्रार्थना करेंगी बाबाजी जब आप हमसे प्रसन हो तो हमें दर्शन दीजेगा ये लोग और पत्र ले आया है बाबाजी कीजे बाबाजी कीजे बाबाजी कीजे बाबाजी कीजे ओम नमस्यवाई ओम नमस्यवाई ओम नमस्यवाई ओम नमस्यवाई ओम नमस्यवाई बाबाजी कीजे हे बाबाजी जब तक आप हमें दर्शन नहीं देंगे हम निरंतर आपकी ऐसे ही पूजा आर्चना करते रहेंगे बाबाजी कीज़े बाबाजी कीज़े प्रणाम प्रभु बाबाजी कीज़े मैं जलकुंड से और जल लेकर आता हूँ बाबाजी कीज़े बाबाजी कीज़े प्रभु अवश्य आपके असंख्य भक्तों में से किसी महान भक्त ने पूंट श्रधा और भक्ती के उच्चतम शरण पर पहुच कर आपका स्मरण किया है और आप उन्हीं दर्शन प्रदान करने जा रहे हैं हाँ देवी आपने सरवता उचित कहा मैं अपने अत्यंत प्रिये विशेश भक्तों को दर्शन देने जा रहा हूं वो सिध्ध पुरिश वो महात्मा कौन है प्रभू बाबाजी की जय मैं पुना यही पत्र बाबाजी को अर्पित कर देती हूं आश्चर तो क्या यही है प्रभू के वो विशेश भक्त? बाबाजी की जय इनके इस प्रबल जाब का आभास तो मुझे भी हो रहा है यह किसका विचित्र स्वर जिसकी गुण्ज यहां स्वर्ग तक पहुँच रही है यह महादेव की कैसी विचित्रा रात ना है प्रभु के शिवलिंग के स्थान पर मात्र एक शीला खंड है प्रभुपान ने उच्छावर करने के लिए बेल पात्र भी नहीं और जिस प्रकार उनका जलाबिशे किया जा रहा है वो भी वो भी उचित्र नहीं देखिये ना महादेव की कितनी विचित्र पूजा कर रहे है ये ये विचित्र नहीं ये सरवदा अनोखी पूजा है मैं पूर्ण विश्वास से कह सकता हूँ इन दोनों की अबोध निश्कपट पूजा भूलेना तक अवश्य पहुच गई होगी प्रभु भ्रम्मान के अनेकों स्थान पर स्थित्थ होकर महान तपस्वी, योगी, ज्यानी, महान तम पुरिश, पून विधी विधान से और श्रधा से आपकी पूजा कर रहे है और आप, आप इन भगतों को अपना दर्शन प्रदान करने के इच्छुक है जिनने ना ही पूजा की विधी का कोई ज्यान है, और ना ही किसी मंत्र का ज्यान उन्हें तो स्वच्छता और शुधता का भी कोई ध्यान नहीं है प्रभु यहां तक कि आपकी शिवलिंग की पहचान भी नहीं है इन भगतों को इसलिए मेरे मन में ये जिग्यासा उत्पन हो रही है स्वामी कि ऐसा, ऐसा क्या विशेश है इन भगतों की भगती में कि आप इने दर्शन प्रदान करने के लिए तत्पर हो रहे है प्रभु कराजी दिनकी पूजा विधी को अपून मान कर आप मेरे द्वारा इने दर्शन देने के मेरे इस नेड़ने से सहमत नहीं तो फिर उचित है देवी मैं अपने भगतों की परिक्षा लोगए उन्हें अपनी योगीता प्रमानित करने का एक अफसर प्रदान करूँगा मुझे विश्वा से दिए उसके उपरांथ आपके समस्च चंशे दूर हो जाएंगे किंतु स्वामी प्रभु मादेव उन्हें दर्शन प्रदान कर रहे हैं ये दोनों भील भील नीकी इतनी तुर्टी पूर्ण पूजा को क्यों फलित कर रहे हैं प्रभु प्रण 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 बाबा जी की जैए बाबा जी की जैए अलक निरांचान हम बाबा जी की पूजा आर्जना तब तक बन नहीं करेंगे जब तक कि वो हमें स्वेम दर्शन न दे दे बाबाजी की जैए पर हमने तो प्रण लिया था ना कि जब तक प्रभु हमें दर्शन नहीं देंगे हम अपने पूजा की स्थान से नहीं उठेंगे उचित कहती हो तुम किन्तु मैंने ये भी सुना है कि अतिती भी भगवान का ही स्वरूप होते हैं अतै उनकी सेवा करना भी भगवान की पूजा प्रार्थना करने के समान ही है तो फिर यदि हम अथिती देव की सेवा करेंगे तो इससे हमारी पूजा भंग नहीं होगी सत्त कहते हैं आप फिर तो हमें इनका स्वागत करना चाहिए कितनी दिव्य उर्जा है इन योगी तपस्वी की मैं एक योगी हूँ जो निरंदर ब्रह्मन कर अपनी तपस्या करता है यतिनात नाम है मेरा और मैंने सुना है इस वन के मार्थ से जाने वालों को आपके यहां अथित्य प्राप्त करने का स्वभाग के प्राप्त होता है सर्वधा उचित सुना है आपने हमारी कुटिया के द्वार तो सभी सिद्ध पुर्शों के लिए सदैव खुले रहते हैं और हमें ये भी ग्यात है कि अतित्य की सेवा करना स्वेम भगवान की पूजा अर्चना के समान है इसलिए आप कुटिया में प्रवेश कर हमारी कुटिया को पवित्र करने की कुटिया करने की कुटिया करें हमें इनका नाम तो नहीं गया थे हम इन्हें बाबा जी कह कर पुकारते हैं कदाचेत ये हमारे बाबा जी की कृपा ही है जो आज हमें आपका आथित्य करने का सौभागे प्राप्त हुआ है आईए प्रभू आईए प्रभू आसन ग्रहन केजे आशा है आपको इस आसन पर कोई असुविधा नहीं हो रही होगी आप अपने ब्रह्मन से ठक गए होगे आपको भूग भी अवश्य लगी होगी हम आपके भूजन का प्रबंद करते हैं मेरी पत्नी अत्यंत स्वादिष्ट भूजन बनाती है उसके हाथ का बना भूजन करके आप आनंद अनुभूव करेंगे तुम भूजन की तयारी करो मैं तदकाल वन जाकर भूजन ही तू कुछ आखेट कर लगाँ ये विचित्र भक्त क्या खेरा है ये तो महादेव को तामसिक सची भक्ती निर्मल और पावन होती है इसलिए भगवान भक्त की बाह मलिंता को ना देखकर उसके आंतिरिक प्रेम को देख खिची चले आते हैं अजय को दूँ आता है